त्योहारों पर घर जाना हो या ऑफिस से छुट्टी लेके कहीं घूमने, सबसे पहले जो जेहन में विकल्प होता है वो ट्रेनों का, क्योंकि ये अन्य ट्रांसपोर्टेशन से काफ़ी किफ़ायती होते हैं। अब होली का भी त्यौहार नज़दीक है, ऐसे में बड़ी मात्रा में लोग घर जाने की प्लानिंग में हैं, जो काफ़ी दिनों से जुट गए होंगे और पहले ही ट्रेन के टिकट को एडवांस में बुक कर लिया होगा। ऐसे में देखा जाए तो लोगों की भीड़ भी इस समय काफ़ी देखने को मिलती है। इस तरह की भीड़ से निपटने के लिए भारतीय रेलवे भी अपनी प्लानिंग करता है और यात्रियों के लिए स्पेशल ट्रेन भी चलाता है। लेकिन आपने देखा होगा कि इस दौरान इन स्पेशल ट्रेन्स में कुछ खास सुविधाएं नहीं मिलती हैं। ये बिल्कुल वैसी होती हैं जो आम दिनों में देखने को मिलती हैं, जैसे कई ट्रेनों में pantry कार का न होना, टायलेट का गंदा होना और भी काफ़ी चीज़ें। खैर, अब आपके मन में ये सवाल ज़रूर होगा कि आखिर नाम स्पेशल तो तो इन ट्रेनों में सर्विसेज काफ़ी कम क्यों होती हैं? तो चलिए इस वीडियो के माध्यम से आपको इसी का जवाब देते हैं। त्योहारों पर काफ़ी भीड़ होती है क्योंकि इस दौरान सभी अपने अपने घर को जाते हैं और इस वजह से स्पेशल ट्रेनों के साथ सबसे बड़ी समस्या देखी जाती है कि वो काफ़ी लेट चलती है, जिससे यात्रियों को देरी का सामना भी करना पड़ता है। यात्री काफ़ी परेशान भी हो जाते हैं। इस संबंध में अधिकारी ने बताया कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्पेशल ट्रेन ही देरी से चलती है, ट्रैक पर काम या अन्य कारणों से भी सभी ट्रेनों का संचालन प्रभावित होता है। इसमें सभी सामान्य और विशेष ट्रेनें शामिल होती हैं। अगर आपने स्पेशल ट्रेनों में यात्रा की है तो आपने देखा होगा कि इस तरह स्पेशल ट्रेनों में नियमित रूप से सफाई नहीं मिलती है। इन ट्रेनों में सफाई केवल उसी स्टेशन पर की जाती है जहां ट्रेन सबसे पहले चलती है, जबकि आपने देखा होगा कि सामान्य ट्रेनों में हर समय सफाई देखने को मिलती है। तो फिर इन ट्रेनों में हर समय सफाई क्यों नहीं होती? इसका जवाब भी मिल गया। आपको बता दें, स्पेशल ट्रेनों में काफ़ी भीड़ होती है, जिससे सफाई करना मुश्किल हो जाता है। यही कारण है कि शौचालय और कोच गंदे हो जाते हैं और कर्मचारी चाह कर भी सफाई नहीं कर पाते। इसका खामियाजा यात्रियों को भुगतना पड़ता है। इसके साथ ही इनमें pantry कार भी नहीं होती है। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस संबंध में रेलवे का कहना है कि इस दौरान स्पेशल ट्रेनों में pantry कार लगाना संभव नहीं होता है, क्योंकि रेलवे विभाग के पास सभी स्पेशल ट्रेनों में लगाने लायक पर्याप्त pantry कार नहीं है। हालांकि कुछ स्पेशल ट्रेनों में यह सुविधा देखने को मिलती है। ऐसे में ये सवाल ज़रूर होगा कि इतनी भारी संख्या में भीड़ जब त्योहारों पर अपने घर को जाती है और स्पेशल ट्रेनों को चुनती है और उसमें सुविधा नहीं मिलती है तो उसे कितनी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। खैर, इस खबर पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं।